नमश्कार दोस्तों और हेल्थ डॉक्टर में आप सभी का एक बार फिट से इस वाकत हैं दोस्तों यदी आप एक प्रेगनेंट महिला हैं तो आज हम आपको बताएंगे कि प्रेगनेंसी में यदी आप एक सेव रोज आना खाती हैं तो इससे आपको क्या-क्या फायदे हो सकत हैं दोस्तों धकान दूर करता है सेव यदी आप रोज सुभा और साम एक एक खाएंगे तो इससे बहुत सारे में फायदे मिलते हैं सेव में बहुत सारे तत्व पाई जाते हैं जैसे कि विटामीन केल्सियम आयरेन प्रोटीन इन सभी से भरपूर होता है यह फल दोस्तों स महिलाओं को अने द्रत जैसी बीमारी हो जाती है यानि नीन ना आने की बीमारी ऐसे में यदिया रोजाना एक सेव का सेवन करती है तो निश्चे तोर पर आपको इससे जरूर लाब होगा सेव में कैलोरी के साथ साथ कैलिस्ट्रॉल को भी कम करने की शक्ति होती है बच्च है श्री महिलाओं के और भी आनि लेते हैं दोस्तों गर्वथी महिलाओं के सेव के और भी अनिक फायदे होती है आईए जान लेती दोस्तों गर्ववस्ता की दोरां सेव खाने का असर बच्चे के स्वास्ते पर पड़ता है ऐसा है ऐसे बच्चे ज्यादा स्वास्त और तंदुरुस रहते हैं और साथ ही उसके फेबरे आन्य बच्चों की तुलना में ज्यादा विक्सित होती है पाचन कि अच्छी रहती है ठकावट को करता है दूर गर्ववस्ता के दोरां अकसर महिला खुद को थका हुआ मैसूस करती है और ऐसे में अगर महिला सेव का सेवन करें तो उसे तुर्ण अनर्जी मिलती है सेव में प्रचूर मात्र में क्लोरीन तांबा लोहा मैगनिशम तदा फॉलिक एसेड भी पाहे जाता है जो रोज एक सेव खाने से गर्वस्ता के दौरान होने वाले बीमारियों से बचाता है गर्वस्ता के दौरान अकसर महिलाओं को अनित्ता की भी समस्या होती है तो उन प्रवस्ता के दौरान सेव खाने से बच्चे ज्यादा स्वस्त और तंदृस्त रहते हैं इस दौरान सेव खाने से शरीर में खून की कमी नहीं होती प्रेगनेंसी में एनीमिय की समस्या बहुत परिशानी करती है सेव में बहुत सारा आयरन होता है जो कि मा और बच्चे को स्वस्त्य रखता है ब्हूंड के लिए मरकरी बहुत ही खतरनाक तब तो होता है जो प्रैइड माहिला को सुझाव दिया जाता है कि यह मरकरी वाले अहर से दूर रहें सेव खाने से शरीर में जमिन मरकरी और लेड निकल जाती हैं तो दोस्तों यदि आप एक प्रेगनेट मैला है और यदि आप सेव का सेवर नहीं कर रहे हैं तो आज से ही खाना सुरू कर दें क्योंकि इस से खाने से आपको बहुत सारे फायदे मिलते हैं और आपके होने वाले बच्चे को भी बहुत सारे फायदे मिलते हैं तो हमें झाल वाओ